Hello and welcome welcome back to my channel. मैं हूं अनिर्बान और मैं आज आप लोगों के सामने एक नया वीडियो लेके आया हूं। जी हाँ, ये वीडियो डार्क टैरोट के अंदर ही होगा और इस वीडियो में मैं आप लोगों का एफर्मेशंस एंड मैनिफेस्टेशंस के बारे में बोलूँगा। आप लोग बहुत क्वेश्चंस करते रहते हो कि दादा मैनिफेस्ट कैसे करें और डज क्रिस्टल वर्क और uh, कोई कैंडल्स वर्क करते हैं, कैसे करता है कैंडल, uh, कैसे आप जलाते हो और मैजिक कैसे होता है। तो देखिए एक चीज़, मैजिक क्रिस्टल से भी हो सकता है, कैंडल से भी हो सकता है, आपसे भी हो सकता है। सो मैजिक के लिए कुछ पर्टिकुलर इंग्रेडिएंट्स की ज़रूरत नहीं है, आपका ज़रूरत है। अभी उस मैजिक को और भी ज़्यादा इफेक्टिव बनाने के लिए हम लोग इंग्रेडिएंट्स यूज़ करते हैं और उसके साथ साथ कलर का भी इस्तेमाल हम करते हैं। जैसे कि मान लीजिए कि हर एक कलर का डिफरेंट डिफरेंट रूल्स होते हैं, डिफरेंट डिफरेंट मीनिंग होते हैं। जैसे कि रेड कलर मीन करते हैं आपके करेज, यानी कि आपके पैशन, और आप बोल सकते हो कि जो चीज़ आप सबसे ज़्यादा प्यार करते हो उसको डिफाइन करते हैं। उसके साथ साथ आता है येलो कलर। येलो कलर आपका गुड लक एंड कॉन्फिडेंस को, काइंड ऑफ ब्यूटी को इंडिकेट करते हैं। उसके बाद आता है ऑरेंज कलर। ऑरेंज कलर आपके क्रिएटिविटी को इंडिकेट करते हैं एंड कुछ हद तक आपके सेक्सुअल मैजिक को भी इंडिकेट करते हैं। उसके बाद आता हूं मैं ब्लू कलर। ब्लू कलर आपके कम्युनिकेशन एंड आपके साइकिक एबिलिटी एंड आपके मेंटल पीस को रिप्रेजेंट करते हैं। उसके बाद आता हूँ white colour. White colour purity and protection के लिए आप इस्तेमाल कर सकते हो, या फिर white colour purity and protection के लिए मतलब यही रिप्रेजेंट करते हैं। सेकेंडली आता हूँ purple colour. Purple colour is like वो आपके स्पिरिचुअल डेवलपमेंट को रिप्रेजेंट करते हैं। तो purple is actually a representation of your crown chakra. तो आप अपने क्राउन चक्रा को हील करने के लिए पर्पल कलर को यूज कर सकते हो बहुत अच्छे से। बेसिकली पर्पल कलर रिप्रेजेंट्स करते हैं आपके स्पिरिचुअलिटी। उसके बाद आता हूँ ब्लैक कलर। ब्लैक कलर आपके बैनिश करने में मदद करते हैं, like banishing negativity and clearing negativity, removing negativity and at the same time removing sadness. So black color use होता है in a way to protect your soul, uh, और आप बोल सकते हो ब्लैक कलर एक्सट्रीम प्योरिटी और बैनिशिंग भी रिप्रेजेंट्स करते हैं। उसके साथ साथ ये जो कलर्स के लिए मैं बोला, उसके साथ साथ कोई कोई चीज़ आपको इम्पोर्टेंट है। जैसे कि मान लीजिए कि आप कौन से कलर को कौन से चीज़ पे यूज़ कर रहे हो। जैसे कि ग्रीन एक ऐसा कलर है जो मनी को रिप्रेजेंट करते हैं, जो ग्रोथ को रिप्रेजेंट करते हैं, and at the same time greeneries देख देखने से ही आपको एक बहुत पॉजिटिव, अ, पॉजिटिविटी महसूस होता है। सो, ये जो जो कलर्स मैं बोला इसके साथ कॉम्बिनेशंस करके आपको कैंडल जलाना है। जैसे कि मनी के लिए आप ग्रीन जला सकते हो, अपने क्रिएटिव प्रोजेक्ट के लिए येलो और ऑरेंज में से आप जला सकते हो, कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स दे रहे हो या फिर एग्जाम्स के लिए येलो ऑरेंज यूज कर सकते हो, व्हाइट भी यूज कर सकते हो। साइकिक हो और स्पिरिचुअल डेवलपमेंट, अ, चाहते हो, इंट्यूशंस बढ़ाना चाहते हो तो डेफिनेटली पर्पल है आपके ऑप्शंस, ब्लू है आपके ऑप्शंस। एंड सिमिलरली अगर आप व्हाइट कैंडल भी जलाते हो तो ये सब कैंडल का बाप है, सो <laughs> ये आपको ऑटोमेटिकली आप ये चीज़ वाइट कैंडल जला के भी आप मैनिफेस्ट कर सकते हो। आया बात मैनिफेस्टेशंस के, कैसे आप करेंगे? देखिए, पहले आपको एक ऐसा टारगेट चूज करना है जो आप खुद को पता है कि यस ये चीज़ आप कर पाओगे, बट मैनिफेस्ट करके उसको आप और भी अच्छे से कर सकते हो। जैसे कि आपको जॉब मिल सकता है, बट जब तक ना आप जॉब को ट्राई करोगे, जब तक ना आप जॉब के लिए अप्लाई करना स्टार्ट करोगे, जब तक ना जॉब के लिए आप काइंड ऑफ लिटरली हंड्रेड परसेंट दोगे, तब तक स्पेल नहीं वर्क करेगा। तो आप बोल सकते हो कि तो फिर स्पेल किसके लिए? स्पेल सिर्फ आपको आपके जो डेस्टिनेशन है उस तक पहुंचाने के लिए एक मीडियम है। इसका मतलब ये नहीं कि स्पेल मैजिक करके रियलिटी बदल जाएगा। नो, रियलिटी आप जो चाहते हो, जो यूनिवर्स चाहते हैं वैसे ही होंगे। समटाइम्स ऐसा होता है कि आप स्पेल कर रहे हो कुछ चीज़ के लिए और वो चीज़ आपको नहीं मिला, बट वो चीज़ इन अ डिफरेंट वे आपको मिला। तो ये चीज़ बहुत इंपॉर्टेंट है कि कौन से चीज़ के लिए आप स्पेल कर रहे हो। अगर आप स्पेल कर रहे हो कि मेरे को बहुत पैसा चाहिए, तो बहुत पैसा हो, आने के साथ साथ रिस्पॉन्सिबिलिटीज भी बढ़, बढ़ेगा और वो चीज़ के लिए भी आपको प्रॉब्लम क्रिएट हो सकता है। तो प्रॉब्लम्स तो रहेगा ही, कोई ऐसा बात नहीं है कि प्रॉब्लम्स कभी भी खत्म हो जाएगा, बट ये बात होगा कि स्पेल से उस सारे प्रॉब्लम्स को आप कंट्रोल कर सकते हो। सेकेंडली आता हो पीस, मेंटल पीस। अक्सर स्पिरिचुअल जो वर्ल्ड में आप चलते हो या फिर स्पिरिचुअलिटी के लिए आप जब काइंड ऑफ स्पिरिचुअल वर्ल्ड में आप काम करते हो तो आपको एक चीज़ बहुत ज़्यादा <laughs> लाइक आपका आपको बहुत ज़्यादा परेशान करेंगे, वो है आपके एंजाइटी, क्योंकि आप दूसरों के एनर्जी के साथ काम करते हो। एंड सेकेंडली आप खुद भी जब रीडिंग्स देखते हो तो हमेशा Tarot readers यही बोलते हैं कि एक जनरल रीडिंग है, राइट? मतलब क्या है कि एनर्जीज आर एवरीवेयर. तो यहाँ पे बहुत ज़्यादा टॉक्सिक लोग ऐसे होंगे जो आपके नेगेटिविटी को काइंड ऑफ काइंड ऑफ बहुत आसानी से परख लेंगे एंड परखने के बाद वो चीज़ को वो हिट करेंगे, यानी कि वो आपको इंटेंशनली नेगेटिव सोचने में मजबूर कर देंगे। जैसे कि एक नेगेटिव रीडिंग आ गया और उसके लिए जो Tarot reader रीड कर रहे हैं उस नेगेटिविटी को और बढ़ा दिया, तो आपको क्या लगेगा, फ्रस्ट्रेटेड लगेगा। तो ये एक नेगेटिव पब्लिसिटी की तरह आप ले सकते हो। हालांकि 78 कार्ड्स खराब नहीं है, मैं हमेशा एक ही चीज़ बोलता हूँ, टैरोट में कोई कार्ड्स खराब नहीं है। क्यों? देखो, जो लोग डिवोर्स चाह रहे हैं उनके लिए थ्री ऑफ सोर्ड्स एक ब्लेसिंग्स है, और जो लोग बहुत पैसा कमाना चाहते हैं और उसको टेन ऑफ कप्स आ गया, मतलब उसके पैसे से उसका दिल के ऊपर उसको ज़्यादा फोकस करना चाहते हैं। सिमिलरली कोई मैरिज को आप बोल सकते हो डेविल, क्योंकि हो, आप दोनों नए और दोनों ही मैरिज बॉन्डिंग में आ रहे हो। सिमिलरली लवर्स भी बहुत ज़्यादा कॉम्प्लिकेटेड होता है, यानी कि प्यार तो हो, हो सकता है बट शादी और प्यार एक चीज़ नहीं है। सो, हर डायमेंशन में कार्ड्स सही है, उसको कैसे पढ़ रहे हो और उसका जेन, जनरल वे में रिप्रेजेंटेशंस क्या है, इसके ऊपर आपको आ, सोचना है। जैसे कि मान लो एक छोटा सा एग्जांपल दे रहा हूँ कि अगर आपको मान लो आ, मिल गया फोर ऑफ कप्स, तो आप सोचोगे कि फोर ऑफ कप्स क्या हो सकता है, क्या ये कोई डिप्रेशन है? हाँ डिप्रेशन तो है, but four of cups simply एक ही चीज़ बोल दे रहे हैं कि आपके घर में कोई ऐसा चीज़ है जिसका एक्सपायरी डेट खत्म हो गया है, तो आपको उस चीज़ को चेंज करना है। जैसे कि मान लो आपके लिए मैं बोल सकता हूँ कि आया जजमेंट का कार्ड, तो शायद आप शॉपिंग करने जा रहे हो और आपके फ्रेंड के लिए भी आपको शॉपिंग करना है और आपके फैमिली के लिए भी आपको शॉपिंग करना है, तो इट्स अ सिंपल कार्ड कि आपको खुद डिसाइड करना है और आपको ही चूज करना है। उसके बाद आया टावर, तो आप लोग बहुत ज़्यादा डर रहे हो कि टावर कार्ड आ गया, भाई क्या है टावर? मतलब क्या है कि आपको साक्षात भगवान के दर्शन या फिर अल्लाह के दर्शन या फिर गॉड का प्रेजेंस मिलेगा या फिर एंजल्स का प्रेजेंस मिलेगा, मतलब आप अवेकेंड हो जा रहे हो। तो ये अवेकनिंग का प्रोसेस डिपेंड्स करता है डिफरेंट डिफरेंट लोगों के लिए, बट ये हो जब होता है किसी का तो ये डरावना ही होता है। लाइक आपको ऐसा नहीं लगेगा कि बहुत पीसफुल, बट जब आपको लगेगा कि हाँ मेरे को एक बहुत बड़ा काइंड ऑफ आंसर मिला या फिर साइन मिला, that means it's a major sign of your life. So ये है एक कार्ड। सिमिलरली जस्टिस का मतलब ये नहीं कि आपको जस्टिस मिलेगा, जस्टिस मतलब ये है कि आप कोई नहीं होते हो जस्टिस को डिमांड uh, करने वाले, वो तो यूनिवर्स के हाथ में है, तो यूनिवर्सल जस्टिस आपको ज़रूर मिलेगा। एंड सेकेंडली एक चीज़ मैं बोल सकता हूँ कि हाई प्रीस्ट का मतलब ये नहीं है कि कोई ब्लैक मैजिक कर रहा है, हाई प्रीस्ट का मतलब ये है कि आपको अपना इंट्यूशंस को छुपा के चलना होगा क्योंकि मैजिक वर्क कर रहे हैं। एक चीज़ मैं हमेशा आप लोगों के साथ आ, मतलब कम कॉमनली सुनता हूँ कि क्या मेरे ऊपर ब्लैक मैजिक हुआ है, क्या मेरे ऊपर कोई हेक्सिंग किया है। हालांकि ये चीज़ भी फेक है, क्योंकि ब्लैक मैजिक और हेक्सिंग और कर्सिंग करने के लिए आपको कोई पर्सन को बहुत ज़्यादा टाइम स्पेंड करना पड़ेगा। हालांकि कोई आपके जो एनिमीज है वो क्यों करेंगे आपको लेके इतना कुछ, अनटिल और अनलेस आप उनका बहुत ज़्यादा बुरा कुछ किए क्यों ना हो। तो हो सकता है कि ये लोग करा रहे हैं बट it won't work. कैसे आप समझेंगे कि आपके ऊपर हेक्सिंग हुआ है कि नहीं? जब आपके घर के सामने कुछ कुछ चीज़ आप देखोगे कुछ बहुत अजीब हुआ है, या फिर आपके कपड़े या फिर कोई किसी का नेगेटिव एक्शंस आप देखोगे, अनटिल और अनलेस आप हेक्सिंग नहीं हेक्स नहीं हुए हो और कर्स नहीं हुए हो। सेकेंडली, कैसे इससे मुक्ति पाने का उपाय, डेफिनेटली meditate कीजिए खुद के। जैसे हमारे इम्यूनिटी सिस्टम है, सिमिलरली स्पिरिचुअलिटी का भी एक डिफरेंट इम्यूनिटी सिस्टम है। अक्सर लोग टोटली डिपेंड करते हैं एक हाई प्रीस्ट के ऊपर और एक you know ओझा के ऊपर, तांत्रिक के ऊपर, बट एक चीज़ मैं बोलूँगा कि ये चीज़ आप खुद ही रिजॉल्व कर सकते हो अगर आपके इंटेंशन बहुत स्ट्रांग है और अगर आप ऑथेंटिक पर्सन हो। देखो, एक चीज़ हम लोग सब बदलते हैं, हमारे वरीज, एंजाइटीज सब बदलते हैं, तो स्पेल आपको ये मदद करेंगे कि आप पहले आपके इंटेंशन, इंट्यूशंस और आपके लाइफस्टाइल जैसा था, आपके 10 साल के बाद भी उतना ही एक्यूरेसी रहेगा, उतना ही प्रोडक्टिविटी रहेगा, उतना ही मैजिक आपके लिए काम करेगा। तो स्पेल इज लाइक दिस। तो स्पेल को मिसअंडरस्टैंड मत कीजिए, क्योंकि कोई लोग अपने विश फुलफिलमेंट के लिए स्पेल करा रहे हैं, बट विश फुलफिलमेंट होता है कई कबार किसी किसी के लिए जल्दी होता है, किसी किसी के लिए बाद में होता है। बट द कहने का मतलब ये है कि आपको सिर्फ और सिर्फ आपके पर्सनल सोल जर्नी के ऊपर फोकस करना है, बाकी यूनिवर्स के हाथ में है। तो यूनिवर्स आपको इस चीज़ को आपको कैसे मैनिफेस्ट करना है, कैसे अफर्मेशंस यूज करना है, ये चीज़ आपको सिखा देंगे। जैसे कि एक स्मॉल एग्जांपल मैं बोल रहा हूँ, अफर्मेशंस। अफर्मेशंस क्या होता है? अ बंच ऑफ वर्ड्स। जैसे कि मान लीजिए पॉजिटिव अफर्मेशंस क्या है कि हम जब हमारे बारे में कुछ बोलते हैं, अक्सर आप देखोगे आपको जब कोई बोलता है कि आप कैसे हो, हम ऐसे बोलते हैं कि हाँ ठीक हूँ, या फिर कोई कोई बोलता है कि ठीक ठाक चल रहा है, कोई कोई बोल रहा है कि बहुत अच्छा हूँ। बट अक्सर हम लोग इस चीज़ पे काइंड ऑफ थोड़ा सा मैनिपुलेट करके सोच लेते हैं कि मैं अगर ज़्यादा अच्छा नहीं हूँ बोलूँगा तो शायद हो सकता है कि नज़र नहीं लगेगा। बट ये चीज़ गलत है, क्योंकि आप यूनिवर्स को एक नेगेटिव एनर्जी सेंड कर रहे हो। आपको बेझिझक होके बोलना है कि yes I am doing fine, I am doing extremely good and I am extremely happy. तब जाके ये यूनिवर्स इस चीज़ को सुनेगा और तब जाके एनर्जीज ओपन हो जाता है। सो, अक्सर क्या हो जाता है, हम लोग झूठ बोलते हैं और गलत शब्द का इस्तेमाल करते हैं। तो उस शब्द का जब हम लोग इस्तेमाल गलत तरीके से करते हैं तो मैनिफेस्टेशंस गलत होता है। अक्सर हम देखते हैं कि जब हम लोग लव मैनिफेस्ट करते हैं तो हम लोग बहुत सैड होकर लव मैनिफेस्ट करते हैं, या फिर हम लोगों को 90% टाइम पे ऐसा लगता है कि मैं फालतू में मैनिफेस्ट कर रहा हूँ, ऐसा कुछ नहीं होने वाला है। तो ऐसे अगर आपके सोच है तो प्लीज़ सोच को बदल डालिए, क्योंकि आप ही खुद अपने नेगेटिव मैनिफेस्टेशंस को आगे बढ़ा रहे हो, क्योंकि आप पॉजिटिवली नहीं सोच पा रहे हो। और पॉजिटिवली क्यों नहीं सोच पा रहे हो? क्योंकि आप खुद को कन्विंस नहीं कर पाए हो। तो पहले खुद के साथ टाइम स्पेंड कीजिए, meditate कीजिए, एटलीस्ट 10-15 मिनट्स meditate कीजिए, और आप देखेंगे कि ऑटोमेटिकली आपके लिए स्पिरिचुअल डोर्स ओपन हो रहा है। आप टैरोट और डिविनेशंस का मदद तो ले सकते हो, बट पहले टैरोट और डिविनेशंस को अपनाइए, उनको कुछ ऐसे, उनसे एक ऐसे रिलेशनशिप रखिए ताकि वो आपके बेस्ट फ्रेंड है, वो आपके एनिमीज नहीं है। मतलब कोई ऐसा कार्ड दिख गया मतलब कोई खराब चीज़ नहीं होने वाला है, ये आपके लिए आपको मदद करने के लिए ही आए हैं। So consider them as a friend and consider me as your family.
छोटा सा वीडियो था, यही कुछ टिप्स, स्पिरिचुअल टिप्स के लिए ही मैं आज ये वीडियो किया था। I hope ये वीडियो अच्छा लगा। और एक चीज़, हमेशा जो भी आप एफर्मेशंस यूज़ करोगे, I am या फिर मैं हूँ, ऐसे एफर्मेशन स्टार्ट करोगे। आप पोएटिक वे में भी एफर्मेशंस को लिख सकते हो, जैसे कि आप कोई पोएट्री लिख रहे हो, कविता लिख रहे हो, या फिर आप एक नॉर्मल वे में एफर्मेशन यूज़ कर सकते हो, जैसे कि I am divine. ये चीज़ आप छोटा सा एक काइंड ऑफ बॉक्स में लिख के रख सकते हो। मैं एक आज एक पर्टिकुलर टिप्स देने वाला हूँ जिसको मैं बोलता हूँ सिंपैथेटिक मैजिक। तो how to do a sympathetic magic, पहले मैं एक चीज़ बोलूँगा आपको, एक कंटेनर ले लीजिए, ये जार हो सकता है कोई भी जार, जैसे कि मान लो कि आप नटेला खाए हो या फिर कोई भी जैम खाए हो या फिर कोई भी चीज़ बिस्किट खाए हो और उसका काइंड ऑफ वो पुराना जार है, तो उस जार को क्लीन करके आप नए तरीके से यूज़ कर सकते हो। तो उस जार को ले लीजिए और उस जार को डीआईवाई करके बहुत कुछ करके सजाइए। अगर आपको सजाना अच्छा नहीं लगता है तो ठीक है, जैसे जार है वैसे रख दीजिए, बट येस पैकेट उसके ऊपर में अगर कोई स्टिकर है तो उसको हटा दीजिए। बट मैं बोलूँगा आपको कि हमेशा एक थोड़ा सा खुद का क्रिएटिव टच रखेंगे। अगर आपका क्लीन जार है तो कोई बात ही नहीं है, उसके अंदर आप बहुत बहुत अच्छा अच्छा चीज़ रख सकते हो। अभी बात आता है कि दादा जार के बाद क्या करूंगा। उस जार को आप लेंगे और उसको सिर्फ आपके नाम उस जार के ऊपर लिख देंगे या फिर स्टिकर से चिपका सकते हो, क्योंकि वो आपके ऑल्टर होंगे। ऑल्टर मतलब क्या होता है कि आपके ऑल्टरनेटिव आइडेंटिटी। अभी उस जार में आप हर रोज एक एक नए वर्ड्स ड्रॉप करेंगे। जैसे कि मान लीजिए कि मंडे में आप लिख सकते हो लव, ट्यूसडे में आप लिख सकते हो पीस, वेडनेसडे पे आप लिख सकते हो मनी, थर्सडे पे आप लिख सकते हो साइकिक एबिलिटीज। तो जो चीज़ आप चाहते हो एक एक करके चिट आप उसमें रखेंगे एवरी डे। और उस जार के अंदर आप अपने फेवरेट फेवरेट चीज़ रख सकते हो, जैसे कि मेकअप के, अगर आप फीमेल हो तो मेकअप के चीज़ें, अगर आप मेल हो तो आप अपना गैजेट या फिर आपके स्टिकर्स या फिर कोई भी पर्टिकुलर एक चीज़ जो चीज़ आपको बहुत पसंद है, आप की रिंग रख सकते हो। सबसे इंपॉर्टेंट चीज़, आप एक फ्लावर रख सकते हो, आप अपने डेटीज़ के फोटोज़ वहाँ पे रख सकते हो। उस बॉक्स, उस कंटेनर के अंदर आप छोटा मोटा करके हर चीज़ रख सकते हो जो चीज़ आपके लिए बहुत अच्छा आप मानते हो। तो हो सकता है कि अगर आपको हर्ब्स बहुत पसंद है तो वहाँ पे आप एक सिनेमन स्टिक रख सकते हो, आप एक फ्लावर रख सकते हो, रेड रोज रख सकते हो। आर्टिफिशियल फ्लावर मत रखिए क्योंकि आर्टिफिशियल फ्लावर आप सिर्फ बाहर के डेकोरेशंस के लिए रख सकते हो। तो उस जार को आप हमेशा एक एक करके वर्ड्स देते रहो और आप उस जार को हमेशा जैसे कि खुद को आप डिफाइन कर रहे हो ऐसे करके सजाओ, जैसे कि वो जार आपके टेस्ट को रिप्रेजेंट करते हैं, जैसे कि वो जार आपके लिए कुछ अलग है। सो उस जार को आप अपने ऑफिस लेके भी जा सकते हो, या फिर जहाँ पे भी आप जाओगे, आप घर में बैठ के पढ़ाई कर रहे हो तो प्लीज़ उस जार को सामने रख के ही पढ़ाई करो। यस, उस जार के अंदर आप क्रिस्टल रख सकते हो, जो भी चीज़ आपको पसंद आता है, अनटिल और अनलेस ये कोई क्रीपी चीज़ ना हो। मतलब आप बाहर जा रहे हो, कोई किसी क्रीपी चीज़ आपको दिख गया और आपने सोचा कि उस चीज़ को लेके आओ, नो, उस जार को जितना सिंपल हो सके उतना सिंपल रखो। अगर आपके पास नॉर्मल पेन और पेंसिल है तो उस पर भी वो रख सकते हो। सिमिलरली अगर आपके पास कोई भी इंग्रेडिएंट्स नहीं है तो आप घर में थोड़ा सा नमक भी रख सकते हो, चावल भी रख सकते हो, क्योंकि इट हेल्प्स येलो कलर के लिए आप ऑब्वियसली रख सकते हो टर्मरिक यानी कि हल्दी, क्योंकि ये आपके कॉन्फिडेंस को बढ़ाएंगे। साथ ही साथ आप दालचीनी रख सकते हो, इलायची रख सकते हो, आ, कोई एडिबल आइटम मत रखिए जैसे कि च्युइंगम हो या फिर कुछ ऐसा हो, नो। और उस जार से आप ऐसे मतलब उस जार को लेके भी आप सोच सकते हो, उसमें चिल्लर रख सकते हो, दस रुपए के कॉइन रख सकते हो, फाइव रुपीज़ के कॉइन रख सकते हो, डॉलर रख सकते हो। सो, मेरा कहने का मतलब क्या है कि उस जार को आप वैसे इस्तेमाल करेंगे कि इस वीक में आपको जो चीज़ सबसे ज़रूरत है उस चीज़ के रिलेटेड वर्ड्स और एफर्मेशंस उस पर आप रखोगे। ना आपको कुछ चीज़ को जलाना होगा, ना आपको कुछ चीज़ को काइंड ऑफ दफन करना होगा। सिंपली उस जार को आप अपने सामने रखेंगे और आप अपना एनर्जी देते रहोगे। सुबह उठ के ही उस जार को बहुत ज़्यादा प्यार करोगे और बोलोगे कि you love that particular altar, मतलब वो आपके लिए सब कुछ है, वो आपके लिए काम करेंगे। एंड धीरे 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 ऐसे ऐसे करते करते within two to three months आप देखोगे कि आपके साथ उस जार का एक बहुत अच्छा संबंध बन गया है एंड आप धीरे धीरे उस जार को मैजिकल टूल की तरह यूज कर रहे हो। This a small tip, I hope ये चीज़ आप लोगों को अच्छा लगेगा। मैं एक सिंपैथेटिक मैजिशियन हूँ, तो मेरे मैजिक कोई ऐसा नहीं है कि जहाँ पे हार्ड कोर वीकन या फिर हार्ड कोर विचक्राफ्ट या फिर हार्ड कोर स्पिरिचुअल बिलीफ के ऊपर डिपेंड है। नो, मैं एक फ्री थिंकर हूँ और मैं एक काली डिवोटी हूँ, तो माँ काली मेरे को जैसे इंस्ट्रक्शंस देते हैं तो मैं मैं वही फॉलो करने के सो, सोचता हूँ। एंड आई होप ये वीडियो आप लोगों के लिए अच्छा लगेगा। और जो लोग आप लोग आप में से जो लोग बहुत डिप्रेस्ड रहते हो, बहुत एंक्शियस रहते हो, उनके लिए ये जार खास करके बहुत इंपॉर्टेंट होने वाले हैं, क्योंकि कई कबार ऐसा होता है कि कुछ क्रिएटिव आइडियाज़ बहुत ज़्यादा डिप्रेसिव आइडियाज़ को दफन कर सकते हैं, किल कर सकते हैं, रिमूव कर सकते हैं। So be creative and be magical and may universe treat you the way you treat others. So all the very best. Om Krim Dakshina Kali ke Namo. I hope आप लोग सब अच्छे हो। और भी वीडियो लेके मैं आ रहा हूँ। Subscribe. Bye bye, take care.